लोकतंत्रिक प्रणाली की बात कर रहे थे संजीव और लोकतंत्र जो है वो विरासत, समानता, समरस्ता, स्वतंत्रता, स्विकारेता और समावेशीता के महतों पर जोर देती है और यहां पर सब की नजरें इस और टिकी है इस एतिहासिक समारोह में अब विशिष्ट अतीथियों का आगमन लगातार जारी दुनिया के सबसे बड़े लोकतंत्र फारत और सबसे बड़े लोकतंत्र के नव मिर्वाचित प्रधानमंत्री सबसे बड़ी लोकतंत्रिक प्रक्रियास से गुजर कर लगातार तीसरी बार प्रधानमंत्री के तौर पर शबत लेने के लिए पधार रहे हैं राश्ट्रपती भवन के प्रांगन में उत्तरप्रदेश के वारणसी से वतोर सांसद तीसरी बार चुन कराएं हैं देश वासियों का अटूट भरोसा अपार जन समर्थन आत्मिय स्ने हैं और पिछले दस वर्षों में नरेंद्र मोदी ने अपने कुशल और बेहतरीन नेत्रितों से ये दिखाया है कि ये देश कैसे प्रगती के पत पर उडान भर रहा है समाज के कमजोर तब के से लेकर हर वर्ग की आकांगशाओं को पूरा करने का काम किया है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रितों में भारत सरकार ने एक बाद फिर नई उमीद के साथ शब्दों में अब क्या कहें जो चाह है आप उनका स्वैम अनुभव करें सबका आभार स्वीकार करते हुए नवने बाचित पुर्ण मंत्री श्वी नरेंद्र मोदी तीस्वी बार इस देश की बागदोर संभालने के लिए तया प्लुब तीस्वीड देशि सेवाध पिरिए छुब फिर उनका नरेंद्र मोदी रूस्दि तीस्वी तीस के लिए यारेंद्र मोदी पुर्ण मोदी हो अभालने को उसी चाह है प्लुब विया और प्र दिर थेंगदोंक जए तीस्वीड चाहा है और अब हम सब प्रतीक्षा कर रहे हैं मान्य राष्ट्पती महोदिया के शुभागमन की कुछी देर में वे यहां आएंगी और शपत ग्रहन समारो प्रारम्ब होगा समारो स्थल पर मानिया राश्चिपती महोदिया के आगमन पर राश्चिगान बजाया जाएगा शपतग्रहन समारो के समापती पर भी राश्चिगान बजाया जाएगा मानिय प्रधान मंत्री जी के चहरे पर वही चमक उत्सा उमंग आशा की वो किरन जिसपे 140 करोड देश वासियों की आशाएं उमीद टिकी है नए भारत का स्रुजन करने वाले देश को अंतरराश्चि तर पर चम चमाते हुए सितारे की तरह अंकित करने वाले मानने प्रधान मंत्री जी कुछी देर में तीसरी बार शपत ग्रहन करेंगे जोरदार तरीके से अभिवादन हो रहा है यहां लविर्वाचित प्रधान मंत्री का एक अजब जोश उमंग उत्सा दस हजार से अभिक महमान और आगमन देश के माननिये उपराश्चि पती श्वीजगी ठंकड और उनकी पत्ली डॉक्टर सुदेश ठंकड का सबका अभिवादन सुईकारते हुए और अब वो इंतजार की घड़ियां बहुत खरीब आती हुई जब आज का समारोह उस मकाम पर जाएगा जहां प्रधान मंत्री और उनके मंत्री परिशत के सदस्ते शपत लेंगे राश्रपती के सचेव धीरे धीरे मंच की ओर अग्रसर होते हुए शी राजी राजी श्वर्मा कुछी समय में हमारे बीच राश्रपती महोदया का शुभागमन होगा मानने उपर राश्रपती महोदय सभी का अभिवादन स्विकार करते हुए अपना स्थान ग्रहन करते हुए सब की निगाहें अब टिकी हुई हैं माननिया राश्रपती महोदया के शुभागमन की ओर मंच पर विराजमान सभी विशिष्ट अधिथी गण मानने प्रधान मंत्री जी अपने चिर्परिचित अंदाज में आखों में चमक, उत्साह और सभी देशवासियों के उमीदों पर खरा उतरने का एक विश्वास लिये हुए मानने प्रधान मंत्री जी मंच पर विराजमान है मानने उपराश्रपती महोदया हम सब प्रतिक्षा कर रहे हैं राश्रपती महोदया के शुभागमन की आपके चेहरे का तेज आपकी आंतरिक शक्ति का भी दियोतक होता है इन बातों को सिर्फ कहा ही नहीं बलकि हम देख भी सकते हैं आज देश के लिए बड़ा ही महतुकून ख्षन जब नई सरकार का गठन हो रहा है और कुछी देर में यहां शपत गरंड समारोश शुरू होगा तो तीसरी बार श्री नरिंद्र मोदी देश के प्रधान नंतरी के तौर पर शपत लेंगे लगातार इस समय चर्चा उनकी राजनास सिंग जी के साथ एक लंबी चुनाव प्रक्रिया के बाद ये वो क्षन जो विजई होने का सुख भी देते हैं आनंद भी और साथी साथ कंधों पर बहुत बड़ी जिम्मेदार ही भी जन प्रतिनिधियों का जीवन ऐसा ही होता है और यही हमारी संसद्य प्रणाली की खुबसूर्ती है जहां जनता अपने प्रतिनिधियों को चुनती है और उसके बाद उनसे अपेक्शा रखती है कि वो उनके सपनों को साकार करें और उनी सपनों को कैसे साकार किया जाएगा उसका रोड मैप जैसा कि अभी थोड़ी दिर पहले जसलीन बता रहीं थी कि रोड मैप जिसका पूरा विस्तार से जिक्र हुआ दिनों का ही नहीं महीनों का ही नहीं बलकि कुछ वर्षों का रोड मैप मूदी जी ने तयार कर रखा है लोगों की अपेक्षाएं उम्मीदें बढ़ती हुई और सबकी निगाहें इस समय राश्ट्रपती भवन की सीडियों की ओर मानने राश्ट्रपती शीमती द्रौपदी मुर्मूजी का शुभागमन हो रहा है फ्रौप लूग ब्यूगलेश के इस फैंट वेड़नी के साथ उनका शुभागमन होगा माने राश्ट्रपती महोदया का शुभागमन उनके साथ राश्ट्रपती के सचे राश्ट्रपती के सैन्य सचे मेजर जनरल मंजीत सिंग मन्राल सेवा मेडल तथा राश्ट्रपती के एडिसी भी उनके साथ है लेका बाश्ट्रपती के साथ सुभागमन झाजा के सचे ऋंके साथ करती क palavra पंद्रापती महामन? झाल झाल आपकी अनुमती होतो समारो प्रारम किया जाए मंत्री मैं नरेंदर दामदर्दास मोदी